इस वीडियो में हम बात करेंगे IPC के SECTION 397 के बारे में, धारा 397। 397 IPC का सेक्शन कब लगता है? देखिए, जब कोई डकैती करने जाता है, अगर डकैती के दौरान डकैती के दौरान कोई घातक हथियार साथ में लेकर जाता है, कोई ऐसे डेंजरस वेपन साथ में लेके जाता है, डेंजरस वेपन, अगर डकैती के दौरान कोई ऐसे डेंजरस वेपन लेकर जाता है जिससे किसी दूसरे व्यक्ति को जहाँ पर वो डकैती करने गए हैं उनकी जान को ख़तरा हो या उनको गंभीर चोट पहुँच सके, या डकैती के दौरान वो किसी को गंभीर चोट पहुँचा दें, या हो सकता है उसकी हत्या भी कर दें, तो 397 IPC का सेक्शन लगता है। देखिए, अगर तो किसी की हत्या कर दी तो साथ में अलग से 302 तो लगेगी ही, 397 IPC का सेक्शन भी लगेगा। अगर किसी की हत्या ना भी करें, किसी को गंभीर चोट ना भी पहुंचाएं, लेकिन डकैती के दौरान अगर वो पकड़े गए और उनके पास घातक हथियार मिले तो 397 IPC का सेक्शन लगेगा, क्योंकि उनके पास जो हथियार थे उससे किसी की मृत्यु हो सकती थी या उनको गंभीर चोट पहुंच सकती थी डकैती के दौरान, तो 397 IPC का सेक्शन तब लगता है। अब आ, बात कर लेते हैं कि इसमें कितनी सज़ा मिलेगी और इसके मेन पॉइंट्स क्या हैं। देखिए, इसमें सात साल तक की सज़ा है, सात साल की रिग्रेस पनिशमेंट है और साथ में जुर्माना है। ये एक Non bailable offence है। नॉन बेलेबल का मतलब होता है गैर जमानती अपराध, जिसकी पुलिस स्टेशन में कोई जमानत नहीं होती है। बेल एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी कोर्ट में, उसके बाद कोर्ट पे डिपेंड करता है बेल देनी है या नहीं देनी है। ये Cognizable offence है। कॉग्निजेबल मतलब पुलिस बिना किसी वारंट के गिरफ्तार कर लेती है आरोपी व्यक्ति को, और ये नॉन कंपाउंडेबल है। नॉन कंपाउंडेबल का मतलब होता है कि ये गैर समझौतावादी है, इसमें समझौता नहीं किया जा सकता। जो कंपाउंडेबल होते हैं उनमें समझौता हो जाता है, लेकिन ये गैर समझौतावादी है, नॉन कंपाउंडेबल है। और इसका जो ट्रायल है, जो प्रोसीडिंग है इसकी, वो सेशन कोर्ट में चलती हैं। एक तो लोअर कोर्ट होता है, लेकिन इसकी जो प्रोसीडिंग है वो सेशन कोर्ट में चलेंगी। तो ये जानकारी थी धारा 397 IPC के बारे में। उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा। कोई कन्फ्यूजन रह गई हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। लॉ से रिलेटेड कोई भी और की जानकारी चाहिए आपको तो कमेंट कर सकते हैं। और जाने से पहले चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर कानून से रिलेटेड वीडियोस बनाए जाते हैं बिल्कुल सिंपल भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में, जो कि आपको आसानी से समझ में आ सके और आपको जानकार बनाएँ, सशक्त बनाएँ। तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।